चलिए बात सवाड़ा की आदिवासी भाली शेतर की ये स्थिती जी मीडिया के तरब से शायद वहां के प्रशासन की आँख खोल पाए चलिए आगे बढ़ते हैं इधर राजस्थान सरकार प्रदेश में और द्योगिक निवेश वाता बनान बनाने के लिए नई नीतियों उद्यम्यों से संभाद और रियायती प्रावधानों पर फोकस कर रही है आप खुद देखिए ने कहा कि नाराज़गी सिर्फ उनको आर्थिक सहयोग नहीं करने की है यह सिर्फ राजस्थान की दिक्कर नहीं है पूरे देश की यह है यह दो दिन जो है इसके फायदा बराबर कॉन्पलेब्स होगी यहाँ पर सेशन्स होंगे बी टूबी मिटिंग्स होगी और प्रोग्राम होगा अपस में समझेंगे टेकनिक समझेंगे और जो इंडिया गवर्मेंट का और राजस्थान गवर्मेंट का भी यह परसावा है कि राजस्थान के उद्ध्योगों से मसमी से जो कमपलसी परचेज है उसमें भी आज हमारा यह जो एक्सपो हो रहा है इनिस चितर फायदा एक्सपो में देश भर की पचास कमपनियां शिरकत कर रही है इसमें सौर उर्जा, जूलरी, प्लान्टेशन, सिक्क्योरिटी, कमपनी उपकरन, इलक्ट्रोनिक्स, फूट समेथ, विभिन्र सेक्टर की कमपनियां है उद्योग विभाग के अधिकारियों के सखत रुख के चलते आयोजन और धन की उम्मीदें दोनों धूमिल हुई है लेकिन उद्योग विभाग बाहर से आने वाले निवेशकों से विवहार में नर्मी रखने की नसीहत दे कर जरूर चला गया अंके तिवारी जी मीडिया जैपूर